प्रिय मित्रों, काफ़ी समय से मेरे पाठक जो मेरा वीडियो यूट्यूब ने एज इंट्रोडक्टरी वीडियो जिसका टाइटल है cruelty injuries and trauma caused by narcissist अन्याय, चोटें और गहरी चोटें नार्सिसिस्ट स्पाउस स्पाउस मीन्स पति या पत्नी द्वारा की जाती हैं। और क्या हम इन चोटों को और इस अत्याचार को डाइवर्स के लिए उपयोग कर सकते हैं? यह प्रश्न मेरे से सबसे पहले एक एक्सपर्ट जो जिनका कि नार्सिसिज्म के फ़ील्ड में यूएसए में, अमेरिका में बहुत बड़ा नाम है, उन्होंने अपने एक वीडियो में ज़िक्र किया कि कोई डॉक्टर या फॉरेंसिक एक्सपर्ट इस विषय पे बोले तो बहुत अच्छा होगा कि नार्सिसिस्ट के साथ में ज़िंदगी ऐसी ट्रैप हो जाती है जैसे चूहा पिंजरे में या शेर पिंजरे में, उसे कोई रास्ता नज़र नहीं आता। वो सब कष्ट, मार, अपमान, अत्याचार सहता रहता है, या तो अपने एम्पाथ होने के कारण, जिसके बारे में मैंने अपने दूसरे वीडियो में बहुत ही डिटेल से चर्चा की है, या फिर कोई उपाय साथ में न होने के कारण। क्योंकि हमारे समाज में, आज के समाज में हर कानून, हर व्यवस्था, हर कचहरी और समाज का नज़रिया भी वुमन के, औरत के हक में है। मेल को किसी तरह का कोई उसमें अधिकार नज़र नहीं आता। वो एक निरीह प्राणी की तरह जीवन भर अपने दुख से लड़ता रहता है या कम से कम लंबे समय तक तो लड़ता ही है। ऐसी परिस्थिति में क्या किया जाए, किस तरह से उसके व्यवहार को सामने लाया जाए, यह उन्होंने रिक्वेस्ट किया, जिनका नाम डॉक्टर रामानी है, यूएसए में काफ़ी सीनियर एक्सपर्ट हैं। तो उन्होंने अपने एक वीडियो में इस चीज़ का जिक्र किया था और उसके थोड़े समय बाद ही मैं, क्योंकि न्याय विज्ञान का छात्र हूँ और ऐसे हज़ारों की तादाद में केसों को देखा है इमरजेंसी डिपार्टमेंट में जब मैं रेजिडेंट था या जूनियर फैकल्टी था, उसके बाद तो ये काम सीएमओ करने लगे या फिर हमारे जो जूनियर रेजिडेंट्स और सीनियर रेजिडेंट्स हैं वो लोग करने लगे। लेकिन शुरू में तो हम ही सब कुछ थे तो सब हमें करना पड़ता था। मैंने सोचा क्यों ना उस एक्सपीरियंस को यहाँ उपयोग करूँ। तो यहाँ मैंने उन चीज़ों का वर्णन किया जिसका मैं फिर से हिंदी में वर्णन करता हूँ। सबसे पहला तो यह है कि क्रुएलिटी के आधार पर कि मेरा साथी, मेरा पार्टनर, मेरी वाइफ, मेरा हस्बैंड क्रूअल है, यानी कि अत्याचारी है, इस आधार पर आप डाइवोर्स ले सकते हैं। अत्याचार का अर्थ फिजिकल, शारीरिक अत्याचार, शारीरिक चोटें, शारीरिक रूप से मारना, है, जिसे इंजरी या हर्ट हम कहते हैं। दूसरा है मानसिक रूप से। बहुत से लोग अत्याचार या परेशान मानसिक दृष्टि से करते हैं। सो मानसिक और शारीरिक दोनों के दोनों महत्वपूर्ण है, पर इनकी महत्वपूर्ण पूर्णता तभी तक है जब इसको कोर्ट में प्रोड्यूस करके प्रमाण सहित सिद्ध किया जाए, क्योंकि कोई भी अत्याचार आप पे परपीचुअल होना चाहिए, लगातार होना चाहिए। एक आध बार गुस्से में कोई भी व्यक्ति किसी को थप्पड़ मार सकता है, आसपास पड़ा कोई चीज़ फेंक सकता है, वो नहीं। यह लगातार और लंबे समय तक होना चाहिए, तब यह फिजिकल वायलेंस डाइवर्स का एक आधार बन सकता है। उसी तरह मानसिक अत्याचार का भी अगर आप प्रमाण इकट्ठा करते हैं साक्ष्य के रूप में या कोई कैमरा रिकॉर्डिंग, आजकल तो घर घर में कैमरास लगे होते हैं रिकॉर्डिंग के लिए, या मेडिकल प्रूफ, मेडिकल एविडेंस से, क्योंकि लंबा अत्याचार, साइकोलॉजिकल अत्याचार और शारीरिक अत्याचार भी दोनों व्यक्ति की मानसिक स्थिति पर अंतर डालते हैं, प्रभाव डालते हैं। लेकिन कोर्ट में सिर्फ सबूत चलता है, इसलिए आपको इन सब चीज़ों को डॉक्यूमेंट करना होगा। और डॉक्यूमेंटेशन के लिए एक डॉक्टर के प्रमाण, आप हर बार डॉक्टर के पास जाइए और अपनी एमएलसी बनाइए, मेडिको लीगल सर्टिफिकेट जिसको बोलते हैं, वो बनाइए। हर डॉक्टर को ये बनाना ज़रूरी है, अगर आप कहते हैं वो मना नहीं कर सकता।
ये उसकी कानूनी ड्यूटी है कि अगर आप जाकर के किसी भी डॉक्टर को हिंदुस्तान में, और यह व्यवस्था सिर्फ हिंदुस्तान में है, अगर कोई भी व्यक्ति जाकर के किसी भी तरह के अत्याचार या न्याय को रिपोर्ट करता है तो वो अपने कर्तव्यवश बाध्य है एमएलसी बनाने के लिए, मेडिको लीगल सर्टिफिकेट या मेडिको लीगल केस ये बनाने के लिए वो बाध्य है। अगर वो नहीं बनाता है तो उसकी बहुत बहुत ही ज़्यादा सज़ा है, बारह साल की तक की सज़ा डॉक्टर को हो सकती है। इसलिए कोई डॉक्टर आपको मना करने की हिम्मत नहीं कर सकता, क्योंकि इसके लिए मना करना डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडेंस माना जाता है। क्योंकि आप नहीं गए, आप एक एविडेंस लेके गए हैं किसी व्यक्ति के अगेंस्ट और लॉ के लॉ के इम्प्लीमेंटेशन के लिए, और उसको मरना मना करने का मतलब ये है कि आपने उस एविडेंस को समाप्त कर दिया। ऐसे ही साइकोलॉजिस्ट पे तो ये लॉ शायद लागू नहीं होता, पर साइकेट्रिस्ट पे ज़रूर होता है। अगर आप अपने किसी भी साइकेट्रिस्ट जो जिसके पास आप इलाज ले रहे हो या समझें कि यह समझदार है, मेरी बात को समझ पाएगा, उसके पास जाकर के उस सब का रिकॉर्ड क्रिएट करते हैं तो वह भी वो भी वह भी आपकी मदद कर सकता है, जबकि वो एक परपीचुअल रिकॉर्ड हो, रेगुलर रिकॉर्ड हो, और सिद्ध किया जा सके कि इस तरह के व्यवहार के कारण आपको इस तरह से मानसिक मानसिक कष्ट हो रहा है। कष्ट कष्ट है, चाहे शारीरिक हो या मानसिक हो। ना इस तरह जो नार्सिसिस्ट है, जो हमने और उनके फीचर्स बताए हैं, उसमें फिजिकल असाल्ट और मानसिक प्रताड़ना, शारीरिक चोटें और मानसिक प्रताड़ना दो बहुत ही इम्पोर्टेंट लक्षण हैं। इन दोनों से उसको बहुत ही आन उस सप्लाई मिलती है और सप्लाई ही उसका आनंद है। सप्लाई ही नार्सिसिस्ट की ऑक्सीजन है। ये आदमी में भी हो सकता है, औरत में भी हो सकता है।
ज़्यादातर ये किस तरह की चोटें होती हैं? मेरे अनुभव के आधार पर ज़्यादातर ये चोटें नाखून की चोटों से शुरू होता है। नाखून से वो स्क्रैच करेंगे, किसी बात का मुद्दा बना करके आपसे झगड़ा कर लिया जाएगा और उस झगड़े में इतने उत्तेजित हो जाएँगे कि आपके शरीर को नाखूनों से, स्क्रैचेस से भर देंगे। ये समय अक्सर जब आप अपनी ड्यूटी पे जा रहे हैं या किसी इम्पोर्टेंट काम पे जा रहे हैं, ध्यान रखिए, अपने इम्पोर्टेंट काम का कभी भी अपने नार्सिसिस्टिक पार्टनर से आप डिस्क्लोज ही नहीं करें। लेकिन जब परिवार में आप रहते हैं तो आपको डिस्क्लोज करना पड़ता है, कल मेरा इंटरव्यू है, कल मेरा लेक्चर है, कल मैं वहाँ पे गेस्ट हूँ, ये है वो है। तो जैसे ही उनको ये पता चलेगा कि आपको मान सम्मान मिल रहा है, वो इस चीज़ को टॉलरेट नहीं कर पाते। अब उन्होंने इस परिस्थिति को बिगाड़ना ही है, क्योंकि वो आपसे प्यार नहीं करते, उनको आपसे कोई मतलब नहीं है, उनको सिर्फ आपको छेड़ना है, आपको कष्ट पहुंचाना है, और वो कष्ट उनकी सप्लाई है। वो कष्ट उनको अपने होने का एहसास, आत्मबोध कराती है, और ये आत्मबोध के लिए ये उनकी ऑक्सीजन है। जैसे हम बिना सांस के नहीं जीवित रह सकते, वो बिना सप्लाई के जीवित नहीं रह सकते। उन्होंने लोगों के इमोशंस चुरा करके, जगा करके और उनको अपनी तरफ केंद्रित करके उस सप्लाई पे जीना है। तो ऐसी परिस्थितियों में खास करके आप पे हाथ पैर चलाएंगे, स्क्रैचेस करेंगे, और कई बार आप देखेंगे इन स्क्रैचेस को छुपाना मुश्किल हो जाता है, तो आपको बहाने बनाने पड़ते हैं। कोई मित्र पूछ लेता है ये क्या हुआ, तो ये स्क्रैचेस, नेल स्क्रैचेस मैंने सबसे पहले, सबसे कॉमन और सबसे पहले लक्षण देखते हैं। दूसरे, टीथ बाइट। लव बाइट्स भी होती हैं, पर नार्सिसिस्ट कभी लव बाइट नहीं करेगा, वो टीथ बाइट करेगा।
दांतों से आप पे इंजरी करेगा। और वो ऐसी जगह पे करेगा कि लोगों को दिखाई दे, जिससे या तो आप पे शक हो या आपका किसी और तरह से अपमान हो, क्योंकि उनका मेन उसमें एजेंडा जो है वो यही है, एक तो आप, आपको कष्ट देना, वो दुश्मन है आपके इंटरनली, वो आपको स्मैश करना चाहते हैं सामाजिक रूप से। समाज आपको जहाँ भी प्रतिष्ठा देगा वहीं पे उसी दिन वो वायलेंट हो जाएँगे, वो उस दिन आपसे झगड़ा करेंगे, आपसे वायलेंट होकर के, और किसी न किसी तरह का ड्रामा ज़रूर करेंगे। तीसरी चोट जो हमने देखी है कॉमनली, कि आपने उससे छुड़वाने के लिए उन्होंने पकड़ लिया आपको, और कई बार वो पकड़ने की प्रोसेस इतनी स्ट्रांग होती है कि आपके कंट्यूजन वगैरह बाहाँ पकड़ लिए या हाथ पकड़ लिए, तो उस पे उस पकड़ से कंट्यूजन तक आ जाते हैं, या छोटा मोटा कुछ चीज़ पड़ी है वो आप पे फेंक दी, तो इस तरह से आप पे कंट्यूजन, लीनियर एब्रेजन जो नेल स्क्रैच मार्क्स थे और कंट्यूजन्स, ये दो बड़ी शुरू की बातें रहती हैं। उसके बाद कभी कोई शार्प वेपन या शार्प चीज़ या शीशा, मैंने एक कपल देखा जिसमें गुस्से में आकर के जो बचाव पक्ष में थे, अभी ऐसा भी होता है कि जब एक पार्टनर जो नार्सिसिस्ट पार्टनर बहुत ज़्यादा उच्छृंखल हो गया तो दूसरे वाले ने बचने के लिए उससे वो एकदम ले कुछ लेकर के हाथ में आ गया, तो उसे अपना जोर से हाथ खिड़की पे मारा, खिड़की शीशे की थी, सारा उसका हाथ कट गया। इस तरह की चोट भी हो सकती है। कोई ब्लंट चीज़ उठा करके आप पे फेंकी जा सकती है जिसके कंट्यूजन आपका हो जाएगा। लेसरेटेड वुंड भी हो सकता है, जैसे मैंने बताया वो शीशे वाले में शार्प प्लस लेसरेटेड वुंड था पूरी बाह के ऊपर, जिसमें हमें काफ़ी स्टिच लगाने पड़े रात को। और जब तहकीकत बात पूछी हमने, हिस्ट्री पूछी, तो हस्बैंड ने बिल्कुल स्पष्ट रूप से बिल्कुल सच सच बता दिया, पत्नी उसकी वही थी। दोनों सर्विस करते थे, दोनों ही बहुत हाई पोजीशंस पे थे, लेकिन पत्नी नार्सिसिस्ट थी।
फिर उसने सारी हिस्ट्री बताई। तो खैर, उनके बच्चे बड़े हो चुके थे, स्कूलों में जा रहे थे, इसलिए वो कह कि मैं डाइवोर्स तो कर नहीं सकता, चाहे कुछ भी हो जाए। तो मुझे कोई रिकॉर्ड नहीं चाहिए, उसने खुद ने मना किया। तो इस तरह से कई बार आदमी जो है हर चीज़ को सहता है, खास करके बच्चे हो जाने के बाद। तो आप तो एमएलसी बना देंगे, बाकी एक्शन उस पर करना ना करना वो तो व्यक्ति का है। इसी तरह मानसिक रूप से आपकी प्रताड़ना, हमेशा मित्र मंडली में जब आप बैठे होंगे, आप पे कोई ऐसा स्टायर कसना, आपकी कोई ऐसी कमी बताना, मतलब किसी न किसी रूप से आपको प्रताड़ित करना, आपके कपड़ों पे कमेंट कर देना, आपके कपड़ों के कॉम्बिनेशन पे कमेंट करना। हर रोज़ जब कपड़े आप पहन के निकलें तो सबसे पहले आपके कपड़े ही चेंज करवाएँगे वो, ये क्या कॉम्बिनेशन है, इस इस कलर का कॉम्बिनेशन तो होता ही नहीं, तो आपके कपड़े ही चेंज करवा दिए जाएँगे। कोई भी घर में अगर व्यक्ति आ रहा है, पहले वो उससे अटेंड करेगा, नार्सिसिस्ट, वो आपको इंस्ट्रक्शन दे देगा। घर का छोटे से अदना से अदना नौकर भी, माली भी आ रहा है तो पहले सब मैं बात करूँगी, आप बात नहीं करेंगे। को पेंटिंग करने वाला, कुछ भी काम करने वाला आ रहा है, आपको आवश्यकता पड़े तो उसके सामने धक्का भी दे सकती हैं, हाथ से हटा भी सकती हैं, मैं बात करूँगी या मैं बात करूँगा, आदमी है तो। आप कोई सजेशन देना चाहते हैं, अपनी चॉइस देना चाहते हैं, उसका कोई महत्व वो नहीं रखेंगे। लड़ाई में जब किसी कारण से दोनों में दुराव हो गया तो कोई भी रिश्तेदार, कोई भी व्यक्ति नहीं बख्शा जाएगा। अब ये सब साइकोलॉजिकल टॉर्चर में आता है और साइकोलॉजिकल टॉर्चर सबसे बड़ा होता है। और अंततः वो इस तरह तरह की स्थिति कर देते हैं कि आपको, आप रात, रात को सोते वक्त सेफ महसूस नहीं करते हैं, आप डर जाते हैं, आपको लगता है इसे रात को कहीं मेरा गला तो नहीं घोट देगी। आपको बहुत से लोगों को इस बात में भी दिक्कत आने लगती है, सोचने में भी दिक्कत आने लगती है। कहने का मतलब वो हर तरह का प्रहार शारीरिक और मानसिक आप पे करेंगे।
और इसमें उनके मददगार भी होते हैं, जिनको फ्लाइंग मंकीज कहते हैं। उनका स्पेशल नाम किया हुआ है। तो वो मददगार या तो उनकी लॉन्ग टर्म सप्लाई होते हैं। कई बार वो supply with in family create कर लेते हैं। सप्लाई मीन्स जिनसे उनके संबंध हैं। शारीरिक संबंध भी हो सकते हैं, ज़्यादातर होते हैं। तो उनको वो as a flying monkey flying monkey जो आपका सारा डर्टी वर्क करे, गाली निकालने का काम, सजेशन देने का, बेइज्जती करने का काम उसके कहने से। तो वो उसके कहने में उसके सिंपैथाइजर बन के पब्लिकली फैमिली में आप पे लांछन लगा के या आपको बुरा बता करके सबके सामने बेइज्जत करेंगे। कभी कभी वो धमका भी देते हैं। कभी कभी दूसरे फैमिली मेंबर्स को भी अपना एक ग्रुप बना लेते हैं। अपने बेटे को साथ में ले लिया, बेटी को साथ को ले लिया, बहू को साथ में ले लिया। और आप उनके घर एज ए मेहमान गए और पता चला उस मेहमानबाजी में आपको आपकी क्लास लगाई गई है। ये सब साइकोलॉजिकली आपको बहुत डाउन करता है। आप जानते भी हैं कई बार उस रियलिटी को, लेकिन बोल नहीं सकते। खास करके बच्चे होने के बाद, क्योंकि बच्चों से आपका लगाव ज़्यादा हो जाता है दुनिया की किसी भी चीज़ से। बच्चे आपको इतने प्यारे लगते हैं, होते हैं कि आप उसकी कीमत पर बहुत लंबे समय तक सब सहन करते रहते हैं। और प्रायर लोग उस वक्त डाइवर्स की फिर सोचते हैं जब बच्चे एक निश्चित सीमा से बाहर आ जाते हैं, उनका पोषण हो जाता है और वो देखते हैं कि अब इस चीज़ से ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, तब कुछ लोग, वो भी कुछ लोग डाइवर्स की तो उस डाइवर्स लेने के लिए ये क्रुएलिटी क्रुएल्टी जो कांस्टेंट क्रुएलिटी है, शारीरिक और मानसिक दोनों, वो आपके काम आएँगे। लेकिन उसके लिए आपको एक रेगुलर रिकॉर्ड प्रोड्यूस करना पड़ेगा। इसलिए उनकी फोटोग्राफिक एविडेंस और MLC medico legal case, और अगर मेडिको लीगल सर्टिफिकेट आपको मिल जाता है, जो बहुत आसानी से मिल जाता है, आप जाइए मेडिकल अपना certificate, medical case, medico legal case बनाइए और इसकी एक प्रतिलिपि लेके आ जाइए। क्योंकि कोर्ट में सिर्फ रिकॉर्ड चलता है, और उसी तरह से मानसिक जो आपका प्रताड़न हो रहा है, उसका भी रिकॉर्ड किसी साइकोलॉजिस्ट या साइको साइकेट्रिस्ट के पास में करवाइएगा और उनसे राइटिंग में ले लीजिएगा, जो भी उनका ट्रीटमेंट स्लिप है वो अपना संजो करके रखिएगा और बाद में आप उसको कोर्ट में प्रोड्यूस कर सकते हैं। और आप सावधान रहिएगा, उनका कोई भरोसा नहीं है किस तरह की चोट कहाँ पे आपको बनाएँगे। लेसरेटेड वुंड हो सकता है, इंसाइज वुंड हो सकता है, एब्रेजन हो सकता है, कंट्यूजन हो सकता है, किसी भी तरह का वुंड संभव है और किसी भी तरह की साइकोलॉजिकल ट्रॉमा आपको संभव है। इसको आप नेगेट नहीं कर सकते नार्सिसिस्ट। और वो अपने अंत समय तक, लास्ट ब्रेथ तक आपको चोटें पहनाए, पहुंचाएगा और ये सारा स्वभाव उसका उम्र के साथ में खराब होता जाएगा। वो कभी आपसे प्यार तो कर ही नहीं सकते, ये संभव ही नहीं है। आप उनके शत्रु हैं, शत्रु रहेंगे, किसी शत्रुता से उन्होंने सप्लाई, क्योंकि आप सिर्फ एक उनके लिए सप्लाई का साधन है और उनकी बहुत सप्लाई है और दूसरी बहुत सी सप्लाई होंगे उनकी, पर आप एक मुख्य रूप से सप्लाई उनकी बन जाते हैं, मुख्य सप्लाई, चीफ सप्लाई। सो इसलिए सबसे ज़्यादा ताड़ना जो है वो आपको ही सहनी पड़ती है। आप ही टारगेटेड रहते हैं क्योंकि आप सबसे आसानी से मिल जाते हैं, और अगर आप एम्पाथ हैं तो फिर कहना ही क्या, उनकी मौज ही मौज है। और कभी-कभी उस पूरा जीवन निकाल करके और एम्पाथ उस चीज़ को सबको समझते हुए भी, जानते हुए भी अपने एम्पाथ की ताकत से, एम्पाथ की समझदारी से वो उस नैया को पार लगा लेता है। लेकिन इसमें उसका पूरा जीवन समाप्त हो जाता है। वह शरीर, मन दोनों से और पैसे से बिल्कुल कंगाल हो जाता है। पर कुछ एम्पाथ ऐसा करते हैं, कुछ एम्पाथ सुपरनोवा बन जाते हैं और सुपरनोवा बनने के बाद, ब्लैक होल बनने के बाद तो फिर वो किसी के बस में रहने वाले नहीं, अपने पूरे बदले पूरे कर लेते हैं, लेकिन उससे मिलता उसको कुछ भी नहीं सिवाय डिस्ट्रक्शन के।
यह एक आत्म दाह की तरह या आत्महत्या की तरह है। सुपरनोवा बन जाना। मैं भी मरूँगा और तुम सबको भी ले मरूँगा। ये उस तरह की भावना का नाम सुपरनोवा है, जिसमें वो स्वयं तो जाएगा ही, बाकी सब लोगों से भी बदले की भावना से, और वो इतनी स्ट्रोंग और प्रबल उसमें आ जाएगी तो किसी को कुछ नहीं छोड़ेगा। इसलिए कोई एम्पाथ सुपरनोवा की स्थिति में न जाए, वही उसके हित में है। लेकिन सबकी सीमाएँ होती हैं, वो सीमा कब टूटेगी कोई इस चीज़ को नहीं जानता। धन्यवाद। All the best.